Jai Hind Doston, आप सबका आज के एडिटोरियल डिस्कशन एंड एनालिसिस के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज है फ्राइडे 9 सितंबर और दोस्तों आज हम तीन इश्यूज को डिस्कस करेंगे। दोस्तों एक इशू हिंदू में मुझे रेलेवेंट लगा जो आया था, बाकी हिंदू में और रेलेवेंट आर्टिकल्स नहीं मुझे लगे थे। ग्लोबल Pandemic Treaty के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। एक आर्टिकल रादर दो आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे Business Line में से। एक तो यहाँ पे बात कर रहा है काउंटर ट्रेड के बारे, काउंटर ट्रेड क्या होता है और काउंटर ट्रेड कैसे प्रॉमिसिंग रह सकता है इंडिया के लिए और बाकी डेवलपिंग देशों के लिए भी। और एक आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो भी Business Line में से, यहाँ पे Wastewater के बारे में बात करी गई है। Wastewater यानी कि देखिए जो पानी आप देखिए आप ब्रश करते हैं, नहाते हैं, ठीक है, किचन में जो पानी इस्तेमाल करते हैं, जो पानी यानी कि वेस्ट होता है आपका, अब टेक्नोलॉजीज हैं कि उस पानी को भी ट्रीट किया जा सकता है। अब पानी कोई अबंडेंस में तो है नहीं हमारे पास पीने के लिए, कमी तो पानी की पड़ने वाली है, लोग बढ़ने वाले हैं, आबादी बढ़ने वाली, लेकिन पीने के लिए पानी नहीं होने वाला। तो Wastewater को लेके पहले भी मुझे याद है कुछ तीन महीने पहले की बात है, मैंने इसके इसको इस, इससे रिलेटेड एक आर्टिकल हिंदू में आया था तो हमने बात करी थी। आज चलिए फिर बात कर लेंगे इसके बारे, ठीक है। बाकी जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो towards the end of the video होगा, जो बेस्ट आंसर रहेगा वो Telegram Group में शाम को पिन कर दिया जाएगा। Now just before I begin the video मैं आपको ये बताना चाहता हूं दैट हमने अपना बैच फाइव लॉन्च करा है। तो दोस्तों अगर आप प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स कंज्यूम करना चाहते हैं, प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स के जो वीडियोस हैं और जो कंटेंट है वो कंज्यूम करना चाहते हैं, यदि आप अगले साल अपना अटेम्प्ट दे रहे हैं तो चाहे वो सोशोलॉजी है, चाहे वो पी एस आई आर है, चाहे वो जनरल स्टडीज़ है, करंट अफेयर्स है, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज हो, <clears throat> ये सारा का सारा बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली आपको इस कोर्स में प्रोवाइडेड रहेगा। अभी परसों तक यानी कि संडे तक 11 सितंबर तक आपके पास टाइम है। अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो आप इस डिस्काउंट कोड का भी फायदा उठा सकते हैं। डिस्काउंट कोड का नाम है अर्ली बर्ड, और इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए आप इस दिए गए नंबर पे कॉल कीजिए और आपकी पूरी असिस्टेंस करी जाएगी। नंबर क्या है? One eight double zero eight nine zero three zero four three. Now let's begin with the चर्चा। तो पहला article, the outline of an essential global pandemic treaty. Pandemic आया, देखिए अब वंस इन हंड्रेड ईयर्स वाली बात है, पता नहीं आने वाले सौ सालों में कोई पैंडेमिक आए तो हम जिंदा होंगे कि नहीं होंगे, लेकिन क्या पता पैंडेमिक आने वाले दस सालों में भी आ जाए, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। हर साल तो नहीं होगा कि सौ सौ, हर बार तो नहीं होगा कि हर सौ साल के बाद ही पैंडेमिक आएगा। What if कल को कोई और बीमारी आ जाए। अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मंकी पॉक्स को लेके भी बहुत चिंता जताई है। अब ये कोविड के चलते देखिए बहुत लोग मरे, लाखों करोड़ लोग मरे, इतने लोग शायद वर्ल्ड वॉर में नहीं मरे, इतने लोग शायद वर्ल्ड वॉर वन में, वर्ल्ड वॉर टू में नहीं मरे होंगे, और इतने सारे करोड़ों लोग गरीबी में भी आ गए, ठीक है, उनके पास नौकरी नहीं थी, रोजगार नहीं था, पेट पे लात पड़ी। और ये कहना कि इस तरह के ग्लोबल रिसेशन को, इस तरह के इकोनॉमिक क्राइसिस को कोई सिंगल गवर्नमेंट या कोई सिंगल इंस्टीट्यूशन मैनेज कर सकता था, तो वो बात पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे तो अभी भी हम बात करते हैं कि चलो पोस्ट पैंडेमिक रिकवरी में कोलैबोरेटिव एफर्ट की बहुत रिक्वायरमेंट है, कोलैबोरेशन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, और इसके चलते हमको वाइड स्प्रेड हेल्थ इनइक्विटी भी देखने को मिली है। तो जहाँ पे बहुत बड़े बड़े देश हैं, अमीर देश हैं, वो तो चलो अपने लोगों को वहाँ पे वैक्सीनेट कर रहे हैं, लेकिन बहुत गरीब देश हैं, अफ्रीकन कंट्रीज हैं, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हैं, जहाँ पे अभी लोगों को सिंगल शॉट वैक्सीन भी नहीं मिली है। अभी रिसेंटली <clears throat> ना आजकल रोज ही कोई ना कोई नई बीमारी आई गई रहती है ना। अब ये मंकी पॉक्स के बारे में हम पढ़ते रहते हैं। अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको लेके भी बहुत चिंता जताई है, ठीक है। Now are we facing another risk of a health crisis maybe in the next one year, और you never know, maybe in the next four months और five months, we don't know that, ठीक है। लेकिन अगर ये रिस्क है, अगर ऐसा कोई हेल्थ क्राइसिस आने वाले टाइम में होता है, तो वो हमारे लिए चिंता की बात है। और हमारे लिए चिंता क्या है कि हम कैसे इसे डील कर सकते हैं, ठीक है। चलो, अब पैंडेमिक से डील करने के लिए हम बुराइयां भी बहुत कर सकते हैं कि इसने ये बुरा किया, उस सरकार ने वो बुरा किया, लेकिन we have to give the benefit of doubt because ये सभी के लिए बहुत नई बात थी। डॉक्टर्स थे, गवर्नमेंट्स हैं, हम लोग हैं, हम सब के लिए नई बीमारी थी, है ना। तो लेकिन अब ये नहीं हम चाहेंगे ना कि कल को कोई और बीमारी आती तो हमारी हेल्थ प्रिपेयर्डनेस हो या हमारी गवर्नेंस हो एट द डोमेस्टिक लेवल और एट द ग्लोबल लेवल, वो हमको फेल करे, वो हम चीज़ नहीं चाहते हैं, ठीक है। नाउ अब अगर हम बात करें आफ्टर इफेक्ट्स ऑफ कोविड की, पोस्ट पैंडेमिक रिकवरी की, तो चलो जो हाई इनकम कंट्रीज है, अभी रशिया यूक्रेन के युद्ध के चलते अभी हम बहुत सारे देशों में, जर्मनी, यूके, यूएसए, वहाँ पे महंगाई बढ़ रही है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। लेकिन व्हाट अबाउट द गरीब countries, what about the third world countries, जो हमारी लो मिडिल इनकम इकोनॉमीज हैं, अफ्रीकन कंट्रीज की बात करें, वहां पे देखिए जो नुकसान हुआ है उसका हर्जाना भरना इतना आसान नहीं है। अब कोविड के चलते बहुत बड़ी बड़ी जो दवाइयां बनाने वाली कंपनीज हैं, पी फाइजर है, बायोएनटेक है, मॉडर्ना है, अब कई सारे रातों रात करोड़पति भी बने हैं ना। अब यहाँ पे at least nine new billionaires have been added since the beginning of COVID nineteen pandemic. अब यानी कि जो इनके सीईओज हैं, जो इन कंपनीज को रन करते हैं, ऑपरेट करते हैं, जो लीड करते हैं, इनके साइंटिस्ट ने, इन कंपनीज के डॉक्टर्स ने दिन रात मेहनत करी, दवाइयां बनाई, ड्रग्स बनाए और मुनाफा बहुत हुआ। अब इन कंपनीज को लगभग एक हज़ार डॉलर प्रति सेकंड का मुनाफा हो रहा था। और वहीं पे अगर हम गरीब देशों की बात करें, वहां पे लोगों को, अफ्रीकन कंट्रीज में अभी भी लोगों को वैक्सीनेशन नहीं मिल पा रही है। तो इतनी सारी वैक्सीन, इतनी सारी दवाइयां बनाने का फायदा क्या है जब वो इंसानियत के ही फायदे नहीं आ रही है, इंसानियत के ही यूज में नहीं आ रही है, ठीक है। In fact low income countries में केवल तीन प्रतिशत आबादी है जिसको भी सिंगल शॉट अभी वैक्सीनेशन मिला हुआ है, as compare to let's say the developed countries जहां पे seventy to eighty percent of the population is fully vaccinated. तो अब ये क्या करें, गरीब देश क्या करें, क्या ये वेट करते रहें कि यहाँ पे हर्ड इम्यूनिटी आएगी तो जाके हम अब सेफ होंगे, है ना। लेकिन कोविड के टाइम पे वो क्या स्लोगन था, nobody is safe till the time everyone is not safe. तो हर किसी का वैक्सीनेशन, टीकाकरण होना बहुत जरूरी है। अब क्या ऑब्जर्वेशन यहाँ से हम निकाल सकते हैं, अब ये जो इनइक्वालिटी है ये तो बढ़ती ही जा रही है, है ना। और इस इनइक्वालिटी के बढ़ने के कारण एक स्पेशल सेशन हुआ था वर्ल्ड हेल्थ असेंबली का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, जहां पे ग्लोबल पैंडेमिक ट्रीटी की बात करी गई थी कि भाई देखो ऐसा है कि अभी पैंडेमिक के चलते तो ग्लोबल गवर्नेंस फेल हो चुका था, आने वाले समय में एटलीस्ट जो बाकी देश है वो पॉलिटिकल कमिटमेंट दिखाएं कि अगर ऐसे कोई क्राइसिस आता है तो कैसे इसका जो इंपैक्ट है, देखो लोग आने वाले टाइम में अगर ऐसा कोई क्राइसिस आता है तो मुसीबत आएगी, प्रॉब्लम आएगी, लेकिन कैसे उसका इंपैक्ट मिनिमाइज किया जा सकता है। एलिमिनेट तो नहीं कर सकते हम कोई ऐसी बीमारी को, लेकिन उसके इंपैक्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं, मिटिगेट कर सकते हैं।
अब हमने बहुत यहाँ पे देखिए लीडिंग रोल प्ले किया है। इंडिया को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। In fact 60% of the world's vaccine वो यहाँ पे बनाई जाती है, ठीक है। यूएन भी हमसे काफ़ी वैक्सीन्स लेता है जो गरीब देशों में बांटी जाती है। हमने यहाँ पे वैक्सीन डिप्लोमेसी, वैक्सीन मैत्री की पॉलिसी शुरू करी थी। हमको भी बहुत गालियाँ सुनने को मिली थी, हमारी सरकार को भी बहुत गालियाँ सुनने को मिली थी। खास करके आप याद करिए जब सेकेंड वेव आया था, अगर मैं अप्रैल 2021 की बात करूँ तो उस वक्त ये क्रिटिसिज्म सरकार को सुनने को मिला था कि भाई सरकार ने सारी की सारी दवाइयां बांग्लादेश में बांट दी, मालदीव्स में बांट दी, म्यांमार में बांट दी, बाकी देशों में बांट दी, लेकिन यहाँ पे अब क्राइसिस आ चुका है और यहाँ पे लोग सड़कों पे मर रहे हैं, ऑक्सीजन क्राइसिस है, वैक्सीन नहीं है। चलो वहाँ पे ब्रीफ टाइम के लिए हमने भी क्रिटिसिज्म, सरकार ने क्रिटिसिज्म सुना था, लेकिन उसके बाद हमने जो अपना वैक्सीन कवरेज रेशो है उसको बहुत बढ़ा दिया था और हमने एक एग्जाम्पल सेट करा कि कैसे हम हम एक बहुत डेवलप्ड इकॉनमी तो नहीं है, लेकिन कैसे हमने विद इन वन ईयर सौ करोड़ से ज्यादा भी वैक्सीनेशन लोगों को हमने, मतलब डबल शॉट वैक्सीनेशन हमने कंप्लीट करी। तो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लीड किया, खास करके डेवलपिंग नेशंस के लिए, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लिए एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था जो इंडिया ने सेट किया, ठीक है। अब भारत ने साउथ अफ्रीका के साथ 2020 में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के फोरम पे भी बात करा था। ये कहा था कि भी ये जो देखो जो बड़ी बड़ी कंपनीज है जिन्होंने दवाइयां बनाई हैं, तो वो क्यों ना अपने जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स हैं उनको वेव ऑफ कर दें। अभी देखिए अभी संकट का समय है, अभी मुसीबत का समय है, तो अगर ये आईपीआर वेव ऑफ कर देंगे, है ना, अगर ये चलो ठीक है अभी मान लिया कि साइंटिस्ट ने, डॉक्टर ने बहुत मेहनत करके दवाइयां बनाई हैं, लेकिन अभी गरीब देशों को जरूरत है दवाइयों की, टीकों की, इंजेक्शंस की, वैक्सीन्स की। तो अब क्या, अब वो गरीब देश हर्ड हर्ड इम्यूनिटी की तो वेट नहीं कर सकते ना कि जब हर्ड इम्यूनिटी आएगी तभी जाके हम सेफ होंगे। तो हमने इस बात को लेकर भी बहुत स्टैंड रहा था। और अभी रिसेंटली जो ट्वेल्थ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस अभी जिनेवा में कंक्लूड हुआ था जून 2022 में, तो डब्ल्यूटीओ ने फाइनली डिसाइड किया कि ठीक है, ये जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का जो इशू है as far as the manufacturing of COVID nineteen vaccine is concern, उसको हम वेव ऑफ कर देते हैं, ठीक है। नाउ अब लेसन्स डेफिनेटली हर एक क्राइसिस में कुछ ना कुछ हमको सीखने को मिलता है। हमने भी बहुत कुछ सीखा है, दुनिया ने बहुत कुछ सीखा है, ठीक है। हमने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लॉन्च करे थे, नई बीमारी थी, डॉक्टर्स को भी नहीं पता था इसके बारे, साइंटिफिक कम्युनिटी को भी नहीं पता था, सरकारों को भी नहीं पता था कि कैसे हमने क्या करना है कैसे नहीं करना। और अगर आने वाले समय में कोई पैंडेमिक आता है तो हमारा हेल्थ प्रिपेयर्डनेस हो या हमारा गवर्नेंस स्ट्रक्चर हो वो काफ़ी बेटर होगा। लेकिन वो सब ठीक है, हमने सबक सीखा है, तजुर्बा भी बहुत बड़ी चीज़ होती है, अनुभव बहुत बड़ी चीज़ होती है। लेकिन अगर एक ट्रीटी बन सके under the aegis of World Health Organization, तो इससे क्या होगा ना, ये जो लेसन हमने सीखे हैं ये स्ट्रक्चर यहाँ पे अच्छा बन जाएगा, कोहेरेंस बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और ऐसी जो ट्रीटी है that should cover crucial aspects, जैसे डेटा शेयरिंग है या जीनोम सीक्वेंसिंग है। अब देखिए, अब हर छः महीने के बाद कुछ ना कुछ जैसे न्यूज़ आती है कि फ्रांस में कोई नया वेरिएंट आया है। जैसे आज के टाइम पे <clears throat> मोबाइल फ़ोन्स हैं, एप्पल का हर साल कोई वेरिएंट आता है। वो और बात है कि एप्पल के वेरिएंट्स में कोई फ़र्क नहीं होता कि आईफोन तेरह है कि आईफोन चौदह है, लेकिन कोरोना वायरस के वेरिएंट्स में कुछ ना कुछ फ़र्क ज़रूर रहता है। अब हम हर छः महीने के बाद कोई ना कोई नया वेरिएंट देखते हैं। तो अब इस तरह का जो डेटा शेयरिंग है, जीनोम सीक्वेंसिंग है, अगर हम इंटरनेशनल लेवल पे भी अगर साइंटिफिक कम्युनिटी यहाँ पे कंसेंसस दिखा सकते हैं तो हमको एटलीस्ट पता होगा, बेटर आइडिया होगा कि कौन सा वेरिएंट घातक है या कौन सा वेरिएंट कम घातक है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं यहाँ पे।
चलिए सो दोस्तों अगला आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, काउंटर ट्रेड की यहाँ पे बात करेंगे। काउंटर ट्रेड यानी कि जैसे हम बार्टर ट्रेड की बात करते हैं, पुराने ज़माने में क्या होता था कि भाई मैंने किसी से आटा लेना है तो उसको, अगर मैं किसी से आटा लेने जा रहा हूँ तो उसने मेरे को चीनी दे दी, ठीक है, तो यानी कि बार्टर ट्रेड होता था पहले, अगर हम बात करें प्री हिस्टोरिक टाइम्स की। अब क्या इस तरह का काउंटर ट्रेड अब देशों के बीच में भी हो सकता है, बिटवीन टू कंट्रीज भी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। अब देखिए खास करके कुछ ऐसे देश होते हैं, चलो मान लीजिए हम श्रीलंका की बात करें, है ना, श्रीलंका में भी इकोनॉमिक क्राइसिस है, उनके पास एसेंशियल आइटम्स को इंपोर्ट करने के लिए हार्ड करेंसी नहीं है, लेकिन श्रीलंका टी बहुत you know cultivate करता है। तो let's say अगर हमने श्रीलंका से टी लेनी है तो उसके बदले हम श्रीलंका को उसके, अब मान लीजिए श्रीलंका को टी के बदले अगर हम पैसे देना चाहते हैं तो उसके बदले हम उनको कुछ और दे दें, मे बी उनको दवाइयाँ दे दें, एग्जाम्पल की बात है। या let's say let's say कि अगर हम बात करें let's say with Iran, चलो ईरान से हम बहुत ऑयल इंपोर्ट करते हैं, मैं एग्जाम्पल की बात कर रहा हूँ, तो let's say Iran से हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं, हमारे पास कोई ऐसा क्राइसिस श्रीलंका वाला नहीं हुआ है, लेकिन हम अपनी हार्ड करेंसी को बचाना चाहते हैं, फॉरेक्स रिजर्व्स को नहीं चाहते कि डिप्लीट हो, क्योंकि तेल तो हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते ही रहेंगे, यहाँ पे तो तेल इतना प्रोड्यूस हम करते नहीं है। अब अगर हम ईरान के साथ तेल ले रहे हैं, ईरान से हम तेल ले रहे हैं, तो उसको हम पैसे देने की बजाय, डॉलर्स देने की बजाय let's say हम बासमती राइस वहाँ पे एक्सपोर्ट कर दें, क्योंकि वो हमारे यहाँ पे बहुत अबंडेंट सप्लाई में पाया जाता है। तो ये इस तरह का आइडिया यहाँ पे एक्सप्लोर करने की बात करी जा रही है, ठीक है ना। काउंटर ट्रेड एक reciprocal form of international trade है, जहां पे जो वस्तुएं हैं या सर्विसेज जो हैं, गुड्स और सर्विसेज, वो एक्सचेंज करी जाती हैं for other goods and services. यानी कि अगर आपने कोई सामान कहीं से लिया तो जरूरी नहीं कि आप उसके बदले पैसे दे रहे हैं, आप उसके बदले कुछ और गुड्स दे सकते हैं उसके रिटर्न में। और ये एक बहुत बड़ा मौका भी होता है। अब फॉर एग्जांपल अगर श्रीलंका की बात करें, श्रीलंका में आज क्राइसिस है, तो श्रीलंका इंडिया के साथ क्या, अगर बाकी देशों के साथ भी अगर ये काउंटर ट्रेड मैकेनिज्म ऑपरेट करना चाहता है तो श्रीलंका को भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि अपने जो उसके जो वहां पे श्रीलंका में जो चीज़ बनाई जाती है, जो गुड्स प्रोड्यूस करी जाती है, उसको लार्जर एक्सेसिबिलिटी मिल सकती है इन द इंटरनेशनल मार्केट. मैंने एग्जाम्पल के तौर पर टी की बात करी है ना। अभी आज के टाइम पे बहुत अनसर्टेनिटीज हैं, जियोपॉलिटिकल वोलेटिलिटी है रशिया यूक्रेन की लड़ाई के चलते, है ना, पोस्ट पैंडेमिक रिकवरी की भी बात हो रही है। अब इस जियोपॉलिटिकल, अब इस वोलेटिलिटी के बीच में countries are increasingly looking at counter trade as a tool for meeting developmental needs, ठीक है। अब बहुत सारे देश हैं जहाँ पे अभी भी बहुत महंगाई है, बहुत सारे गरीब देश हैं जहाँ पे अभी भी लोगों को बहुत प्रॉब्लम आ रही है कोविड के कारण, ठीक है, तो प्रॉब्लम है, है ना। लेकिन हर एक कंट्री का भी प्रायोरिटी क्या है, डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। अब अगर हमारा प्रायोरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है तो क्या हम अफोर्ड कर सकते हैं कि हम प्रेशियस फॉरेक्स रिजर्व्स को हम डिप्लीट होने दें in exchange for goods and services, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे सोचने वाली है। तो क्या काउंटर ट्रेड जैसी पॉलिसी, क्या ये एक वरदान होगा खास करके लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज के लिए, ठीक है। Now counter trade can be a key instrument for sustainable growth, खास करके डेवलपिंग कंट्रीज में, ठीक है, जो अभी इस वक्त बहुत क्रिटिकल जंक्शन पे है एज फार एज उनकी जो डेवलपमेंटल जर्नी की बात आती है। और अब फॉर एग्जाम्पल अगर हम ऐसा कर सकते हैं, लेट्स से फॉर एग्जाम्पल अगर हम चलो अगर हम बात करें म्यांमार के साथ, है ना, अब अगर हम म्यांमार में प्रोजेक्ट्स अगर हम म्यांमार में प्रोजेक्ट्स जो हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो हैं, अगर वो फाइनेंस कर सकते हैं, राइट, और अगर वो प्रोजेक्ट्स फाइनेंस करने के बदले हम म्यांमार से कुछ चीज़ ले सकते हैं जो कि हमको चाहिए, जो कि हमारे यहाँ पे स्कार्सिटी में है, जो म्यांमार ज़्यादा प्रोड्यूस करता है, तो अगेन ये काउंटर ट्रेड की बात आ गई, यानी कि हम पैसे नहीं दे रहे हैं वो चीज़ के वो चीज़ खरीदने के लिए, लेकिन हम वहाँ पे उनके इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस कर रहे हैं, ठीक है। नाउ अब आईएमएफ की स्टडी ये बताती है कि nearly 60% of the low income countries जो हैं वो अंडर डेट डिस्ट्रेस है, यानी कि उनके ऊपर बहुत कर्जा है। अब जो ग्लोबल डेट है वो बढ़ता जा रहा है। ग्लोबल डेट इतना ज़्यादा वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे भी नहीं था। अब अगर हम ग्लोबल डेट की बात करें, specially you know pandemic years में, पिछले दो सालों में global debt has increased from 226 trillion dollars in 2020 to more than 303 trillion dollars in 2022। ये 303 ट्रिलियन डॉलर्स 2021 का आंकड़ा है, तो डेफिनेटली 2022 में आंकड़ा बढ़ चुका है, ठीक है। तो अब ये अब व्हाट डज दैट मीन, अगर इतना सारा डेट है तो जो लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज हैं, अफ्रीकन कंट्रीज हैं, लैटिन अमेरिकन कंट्रीज हैं, साउथ ईस्ट एशियन इकॉनमीज की हम बात करें, क्या वो अफोर्ड कर सकते हैं इतना सारा फॉरेक्स रिजर्व्स उनका डिप्लीट हो? वो नहीं अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो now faced with these challenges, high inflation, rise in external debt, scarcity of forex reserves, uncertainty, geopolitical uncertainty, तो लो इनकम कंट्रीज अभी वो ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रहे हैं कि कैसे वहां पे उनके देश में डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस किया जा सकता है, ठीक है। तो ये जो मॉडल है काउंटर ट्रेड का, डेट फॉर गुड्स मॉडल हो गया, ठीक है, या रिसोर्स फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर मॉडल हो गया, ये काफी इंपॉर्टेंट, ये काफी लाभदायक आ सकता है। अब हम बात करें रिसोर्स बैक्ड फाइनेंसिंग की। अब इस तरह का जो initiative है ना, चाइना ने भी फॉलो किया था 2000s में। तो चाइना ने इवन इराक के साथ ये रिसोर्स बैक्ड फाइनेंसिंग जो मॉडल है फॉलो किया था। चाइना ने इराक को ये कहा था कि भाई हम आपके यहाँ पे बिल्डिंग्स कंस्ट्रक्ट करेंगे, आपके यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हम करेंगे, चाइना के पास काफी पैसे हैं, डीप पॉकेट्स हैं, और उसके बदले 100,000 बैरल्स ऑफ ऑयल प्रतिदिन आप हमको देंगे उसके बदले, यानी कि China will be importing oil in return for funding the construction projects in Iraq. Now, that is also a very smart move because even China is dependent, as far as oil is concerned, China is also dependent upon the Gulf region for securing the oil supplies. ठीक है, अब अब इसमें क्या होता है कि अंडर दिस प्रोग्राम जो बोरोइंग कंट्री है, जैसे यहाँ पे मैंने इराक की बात करी, वो कमिट करता है। अच्छा, इस यहाँ पे एक और बात भी आ जाती है फ्यूचर रेवेन्यूज की, जहाँ पे बात है एक्सपोर्ट्स ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि अब नेचुरल रिसोर्सेज अब इराक के पास क्या है, ऑयल है, ठीक है, या लेट्स से कोई अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, अब किसी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में काफी rich natural wealth, rich mineral wealth पाया जाता है, लेट्स से अगर हम कॉन्गो की बात करें, है ना, तो अब वहां पे कोई अगर अमीर देश है या अमीर देश नहीं भी, लेट्स से अगर कोई let's say country like China के, वो कहता है कि आपके यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को मैं फाइनेंस करूंगा, ठीक है, यहाँ पे हाईवेज मैं बनाऊंगा, उसके बदले जो भी आपको मुनाफा होता है इन नेचुरल रिसोर्सेज से वो आप मुझे देंगे, ठीक है। तो इस तरह का मॉडल हम भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, we can also follow such a model.
प्रोवाइडेड अगर हम कमिट कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल हमारे बहुत सारे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स अभी भी रनिंग है मालदीव्स में, म्यांमार में, श्रीलंका में, लेकिन अगर हम कमिट कर सकते हैं कि हाँ कि भी वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स जो हैं, जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स जो हैं, वो हम टाइमली एग्जीक्यूट करेंगे, तो इस बात का हम भी फायदा उठा सकते हैं, ठीक है। Now India under its developmental partnership programs can finance these infrastructure projects in other least developing countries. Now why is this beneficial for India? देखिए अब फॉर एग्जांपल अब जैसे हम ऑयल की बात करें, ऑयल यहाँ पे हमको बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है, लेकिन ऑयल यहाँ पे इतना ज़्यादा हम कल्टिव ऑयल यहाँ पे इतना प्रोड्यूस नहीं होता, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं है कि अब आने वाले पाँच छः सालों में हर हर, हर जगह पे आप इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ ही देखेंगे, गाड़ियाँ अभी भी आपके तेल से ही चलेंगी, डीजल पेट्रोल व्हीकल्स अभी भी होंगी। तो अपना जो इम्पोर्ट बिल है फॉसिल फ्यूल्स का अगर हमने कम करना है तो let's say जैसे वेनेजुएला है, है ना, या इराक है या ईरान है, कि वहां पे हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स और फाइनेंस कर सकें, सीरिया हो गया, और उसके बदले हम वहां से तेल इंपोर्ट कर सकें। इससे फायदा हमको क्या है कि हमारा फॉरेक्स रिजर्व है वो भी डिप्लीट नहीं होगा, ठीक है, और हमारी एनर्जी सिक्योरिटी जो है या जो स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व्स हैं वो भी मेंटेन रहेंगे। Now going forward with expansion of manufacturing and greater focus on low carbon technology. अब देखिए, अब बार बार हम ये बात करते हैं कि आपकी जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं या अगर आपके सोलर पैनल्स हैं, इसको बनाने के लिए जो इनपुट्स चाहिए वो कौन से हैं, वो रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं, ठीक है, निकल, कोबाल्ट, मोलिब्डेनम, ये अब हमारे पास नहीं है, ठीक है। अब ये जिन देशों के पास ये रिसोर्सेज पाए जाते हैं जहां पे इस तरह के रेयर अर्थ एलिमेंट्स, या तो ये है कि हम चाइना के ऊपर ही डिपेंडेंट रहे कि चाइना से हम बोरो कर रहे हैं, ठीक है, तो फिर हम अपना जो सेल्फ रिलायंस वाला प्रोसेस है, आत्मनिर्भर भारत वाली जो हम बात करते हैं, वो कंप्लीट नहीं हो पाएगी, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी अपनी स्केल नहीं कर पाएंगे अगर हम इन एलिमेंट्स के लिए, इन मिनरल्स के लिए चाइना के ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे। या हम इन देशों के साथ जहां पे इस तरह के जो, जो मिनरल्स हैं पाए जाते हैं, let's say African countries हैं, तो उनके साथ हम इस तरह का जो अग्रीमेंट है रिसोर्स बैक्ड फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर, हम यहाँ पे उनके साथ वो इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो आरएफआई मॉडल है, this can help India securing these raw materials for its production processes. फिर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील्स की बात करें, अभी जैसे अभी हमने देखा था कि भाई इजिप्ट को हमने बहुत वीट एक्सपोर्ट किया था, क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर के चलते इजिप्ट के पास वीट सप्लाईज नहीं आ रहे थे। We know that कि रशिया यूक्रेन में बहुत सारा वीट प्रोड्यूस होता है, बहुत वीट एक्सपोर्ट भी किया जाता है मिडल ईस्टर्न कंट्रीज को, नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज को, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल चलो हमने वीट एक्सपोर्ट किया, ठीक है, अब अब यहाँ पे बात ये आ रही है कि चलो इस तरह का अभी हमको लेवरेज मिला क्योंकि अभी अनसर्टेनिटी बनी हुई थी दुनिया भर में। पर let's say अब हम इंडोनेशिया की बात करते हैं, इंडोनेशिया से हम बहुत सारा पाम ऑयल इंपोर्ट करते हैं। नाउ अब पाम ऑयल हम इंपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन उसके बदले हमारा बहुत प्रेशियस फॉरेक्स रिजर्व्स भी डिप्लीट हो रहा है। तो why not, अब हमारे पास अबंडेंस में वीट है, क्यों ना पाम ऑयल जब हम इंडोनेशिया से ले रहे हैं उनको हम वीट दें, उनके पास वीट नहीं है, उनको वीट की रिक्वायरमेंट है, हमको पाम ऑयल की रिक्वायरमेंट है। जब तक यहाँ पे इंडिजिनसली हम पाम ऑयल कल्टीवेट करना उस मात्रा में शुरू नहीं कर देते तब तक एटलीस्ट ये इस तरह का अग्रीमेंट हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगेन यहाँ पे गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील की बात आ जाती है।
ठीक है, फिर settlement of trade in Indian rupee की बात करें, ठीक है, अब ये बात भी पीछे आई थी कि भी हम इंटरनेशनल ट्रेड जो है रुपी में सेटल करेंगे, जो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाई गई हैं उससे भी थोड़ा आसानी रहेगी कि कैसे हम रशिया के साथ भी ट्रेड कर सकते हैं, रशिया से ऑयल ले सकते हैं। तो इस तरह की गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील जो है हमारी आफ्टर ऑल अपनी इकोनॉमिक सॉवरेनिटी है। ठीक है, बेशक दस देशों ने सैंक्शन लगाया और रशिया के ऊपर या किसी और देश के ऊपर भी, ईरान के ऊपर भी, डजेंट मीन कि हम उनके साथ एंगेज नहीं कर सकते हैं, ट्रेड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ ऐसी पॉसिबिलिटीज हैं जो कि एक्सप्लोर करी जा सकती हैं in order to save our precious forex reserves, which is our hard currency, which is the dollar. Now अब चैलेंजेस की बात करें, देखिए यहाँ पे दोस्तों चैलेंजेस क्या आते हैं, तो डिप्लोमेटिक लेवल पे चैलेंजेस आते हैं। पहली बात जो यहाँ पे चैलेंज में आती है वो ये है कि हमारे पास कोई ऐसी पॉलिसी ही नहीं है जो कि clear cut counter trade measure को, यहाँ पे काउंटर ट्रेड पॉलिसी को प्रमोट कर सके। ठीक है, अगर इस तरह की अब अगर हमने काउंटर ट्रेड को प्रमोट करना है तो हमको इस तरह की पॉलिसीज पहले लेके आनी पड़ेगी जिसके लिए interaction between the various ministries बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा फिर एक और बात आती है डिप्लोमेटिक इश्यूज में जहां पे बात करिए, बहुत सारे देश हैं वो ये कहेंगे, let's say मैंने हाइपोथेटिकली ईरान का एग्जांपल किया था कि अगर हम ईरान से तेल लेते हैं और उसके बदले उनको हम बासमती राइस देते हैं, ईरान कल को बोले कि नहीं हमको इंडिया से बासमती राइस नहीं चाहिए, हमको तो अपने डॉलर्स ही चाहिए, ठीक है, हमको तो करेंसी चाहिए अगर इंडिया हमसे तेल ले रहा है तो। Now that depends, diplomatic challenges हैं, whether the other countries agreeing to export that precious commodity which is very precious for us. ठीक है, तो ये कुछ चैलेंजेस हैं यहाँ पे जो इस पॉलिसी में आ सकते हैं। बट नेवरदलेस काउंटर ट्रेड को परसीव नहीं करना चाहिए कि एक तरह से it should be seen कि कोई एग्रेसिव मेजर है टू रिकवर ड्यूज, ठीक है, but it should be seen as a mechanism to boost trade and investment in less explored geographies. ठीक है, तो यहाँ पे हम डेट ट्रैप डिप्लोमेसी की तरह इस ऑप्शन को एक्सप्लोर ना करें, जैसे चाइना की पॉलिसी है डेट ट्रैप डिप्लोमेसी की, है ना, कि कोई पोर्ट बनाया, कोई हाईवे बनाया, फिर बाद में उसके ऊपर कब्जा कर लिया सौ सालों के लिए। नहीं, उस तरह के तरीके से हम काउंटर ट्रेड को प्रमोट करने के लिए नहीं कह रहे हैं। ठीक है, कैसे ट्रेड और इन्वेस्टमेंट दोनों ही, यानी कि विन विन सिचुएशन दोनों देशों के लिए हो, for a least developing country and as well as for India as well. Now last article, time to put waste water to good use. तो दोस्तों अब पानी की कदर आपको तभी होगी जब आप प्यासे हैं, है ना। अगर आपको प्यास लगी तभी आप पानी की जो कीमत है, उसकी जो वर्थ है, आप उस तभी उसको पहचान पाएंगे। अब ये बात हमको पता है कि पानी की जो सप्लाई है वो कम हो रही है, आबादी बढ़ रही है, आने वाले समय में पानी का सवेयर वाटर, हम पानी का सवेयर क्राइसिस भी देख सकते हैं। ठीक है, और पानी के ऊपर हम डिपेंडेंट है। हमारा अगर हम अपनी बॉडी की बात करें, seventy percent of our body is made up of water. हमारी एनर्जी नीड्स के लिए, चलो हम अपने डोमेस्टिक नीड्स की बात करें, एनर्जी नीड्स की बात करें, पानी की रिक्वायरमेंट बहुत है। Water is very vital for the existence of humanity. ठीक है, लेकिन अब पानी की सप्लाई कम हो रही तो कैसे उसको हम सप्लाई को कंटेन कर सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं। अब वाटर स्कैसिटी सिचुएशन की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे ओआरएफ, ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन की रिपोर्ट ये बताती है कि जो पानी की डिमांड है आने वाले कुछ दस सालों में वो बढ़ने वाली है। ठीक है, तो एक्सपेक्टेड टू ग्रो यहाँ पे आंकड़ा दिया हुआ है, तो अब इस इस चीज़ को कोट कर सकते हैं। ठीक है, आप अगर आपको ऐसे इस टॉपिक के ऊपर कोई ऐसे आया पूछा गया है या कोई क्वेश्चन पूछा गया है Environment Pollution and Degradation से रिलेटेड, वाटर पोल्यूशन से रिलेटेड, आप इस चीज़ को कोट कर सकते हैं। ठीक है, कहीं पे भी आप फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देखते हैं ना किसी एडिटोरियल में, उसको आप पॉइंट में ना उसको नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में, रजिस्टर में, जहां पे भी आप इसको देख के नोट करते हैं। ठीक है, तो ये हमको अब डिमांड बढ़ने वाला है, सप्लाई जो है वो कम होने वाली है। सप्लाई गैप कितना बढ़ सकता है, फिफ्टी परसेंट।
ठीक है। तो आपके सामने डिफरेंस है। तो अब इसके चलते this can significantly impact, negatively impact even agriculture और बहुत सारी जो अदर इंडस्ट्रीज हैं, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज है, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है, बेवरेजेस है, फूड एंड बेवरेजेस इंडस्ट्रीज है, जो कि पानी के ऊपर डिपेंडेंट है। और सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का ये कहना है कि जो इंडस्ट्रीज हैं, खास करके जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं, वो लगभग 500 billion cubic metres of water की उनकी रिक्वायरमेंट रहती है, फ्रेश वाटर की, फ्रेश वाटर की रिक्वायरमेंट रहती है हर साल। तो ये डिमांड तो और बढ़ेगी आने वाले टाइम में, इसको कैसे आप मीट कर पाएंगे। फिर Wastewater की हम बात करते हैं। Wastewater जैसे देखिए आप, आप जो हम पानी, जैसे हम नहाते हैं, ठीक है, या हम ब्रश करते हैं, किचन में जो हम अपने यूटेंसिल्स को वॉश करते हैं, तो पानी जो वेस्ट होता है, कैसे उस पानी को हम ट्रीट कर सकते हैं, है ना। अब टेक्नोलॉजी है जो कि हमको ये भी बताती है कि Wastewater को ट्रीट किया जा सकता है। अच्छा, इंडस्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज भी बहुत इररिस्पॉन्सिबल वे में, अब देखिए वहाँ पे इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस में भी जो पानी है वो मेटल्स के साथ you know contaminate होके जो कंटाम जो इस तरह के जो हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स होते हैं, जो मेटल्स होते हैं, वो पानी के साथ मिक्स करते हैं, वाटर को पोल्यूट करते हैं। फिर वो जो पोल्यूटेड वाटर है आगे किसी रिवर में जाके ऐड अप हो जाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो, जो अनट्रीटेड वाटर है वो वाटर पोल्यूशन में भी ऐड कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह की टेक्नोलॉजीज अवेलेबल हैं कि चाहे वो इंडस्ट्रियल Wastewater हो, चाहे वो डोमेस्टिक Wastewater हो, ठीक है, वो उसको ट्रीट किया जा सकता है और उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, रिसाइकल किया जा सकता है, ठीक है। तो technological development means that waste water can be treated to varying degrees and reused, और बहुत प्रॉमिसिंग सोल्यूशन बन सकता है अगर हम Wastewater को ट्रीट करें to tackle the problem of water scarcity. और ये जो ट्रीटेड Wastewater है फिर से यूटिलाइज किया जा सकता है for our industrial and domestic purposes. और जो बाय प्रोडक्ट्स हैं Wastewater ट्रीटमेंट के, वो यूटिलाइज किए जा सकते हैं for even energy generation as well. तो बहुत कॉस्ट इफेक्टिव तरीके हैं ये वाले। क्या आप इस बात को जानते हैं, ओआरएफ की रिपोर्ट ये बताती है कि अगर हम 80% ऑफ अनट्रीटेड Wastewater को अगर हम यूटिलाइज करें केवल 110 most populous cities of India में से, तो हम 75% of projected industrial fresh water demand को मीट कर सकते हैं बाय 2025, ठीक है। तो अगेन देखिए आंकड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको भी नोट कर लेना, that's a very important figure and you can always quote these things in your answers as well. अब अगर हम इंटरनेशनल एक्सपीरियंस की बात करें तो इंटरनेशनल एक्सपीरियंस में यहाँ पे सिंगापुर की जो पॉलिसी है Wastewater मैनेजमेंट की एक बहुत अच्छा एग्जांपल है। उसके अलावा अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें या नामीबिया की बात करें, ये भी रिसाइकल्ड वाटर को इस्तेमाल कर रहे हैं पीने के लिए, डोमेस्टिक यूजेस के लिए, ठीक है। तो अब श्रीलंका, अगर सिंगापुर की बात करें, Singapore demonstrates the benefits of implementing an advance waste water treatment system, और ये बहुत हाई एंड टेक्नोलॉजी से किया जा रहा है। और जिसके चलते अगर हम रिसाइकल्ड Wastewater की बात करें तो the country is able to meet 40% of its water demand from recycled wastewater, and ये जो डिमांड जो मीट अभी हो रही है, this will, this, this will definitely rise to 55% by 2060. तो यानी कि 55% of the demand of fresh of your जो ड्रिंकिंग वाटर है that can be met in Singapore through your recycling of the waste water.
नाउ अब क्या इसको अगर हम Wastewater का ट्रीटमेंट की बात करते हैं, क्या ये सिर्फ सरकार के लेवल तक पॉसिबल है, क्या सिर्फ यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के लेवल तक पॉसिबल है? <clears throat> नहीं, ये जो Wastewater रीयूज है ये पॉसिबल है इवन आपके डिसेंट्रलाइज्ड वे में, यानी कि अगर आप किसी सोसाइटी की बात करें, अपार्टमेंट्स की बात करें, अगर हम इंडस्ट्रीज़ की भी बात करें, तो इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो इस तरह की कॉस्ट इफेक्टिव टेक्नोलॉजीज को यूटिलाइज कर सकती हैं, जहाँ पे वो Wastewater को ट्रीट करके अपने इंटरनल पर्पसेस के लिए वो यूज़ कर सकते हैं। एंड इवन अगर हम अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्सेस की बात करें, they can also make use of modern water recovery technology to convert जो सीवरेज ट्रीटेड जो आपका जो वाटर होता है टू ड्रिंकिंग वाटर क्वालिटी। चलिए तो दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे क्या बनता है? Failure of global governance justifies a call for global pandemic treaty. बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको आपने कमेंट करना है ढाई सौ शब्दों में। जो पहला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था उस आर्टिकल में से आप पॉइंट्स बना के, पॉइंट्स उठा के आप इसको आंसर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे था। बाकी ये क्वेश्चन ऑफ द डे आपने आंसर कहाँ पे करना है, तो जस्ट टू टेल यू, जैसे हर वीडियो में आपको मैं बताता रहता हूँ कि हमारा एक Telegram Group है editorials with mains answer writing. आप इस क्वेश्चन को इस Telegram Group में आंसर कर सकते हैं। अब इस ग्रुप का एक्सेस पाने के लिए आप अभी वीडियो देख रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये लिंक दिखाई देगा। इस लिंक को अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के टुवर्ड्स रीडायरेक्ट करा जाएगा, और अगर नहीं करा जाता तो आपने घबराना नहीं है। आपने इस नंबर पे six two eight zero one double three one double seven इस नंबर पे आपने अपनी टेलीग्राम की ऐप से एक मैसेज ड्रॉप करना और हमारी एडमिन टीम के द्वारा आपको ऐड कर दिया जाएगा। एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर तो आप ये वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं, व्यू कर रहे हैं, तो दोस्तों हमारे Telegram Group में लगभग अब कोई 4700, 4800 के आसपास बच्चे हैं जो कि इस ग्रुप में एडेड हैं। लेकिन इतना एक्टिव आंसर राइटिंग पार्टिसिपेशन इस ग्रुप में देखने को क्यों नहीं मिल रही है? मैं यही देखता हूं कि कुछ चार पांच बच्चे हैं जो रेगुलरली आंसर्स लिख रहे हैं, आ, बाकी सारे क्या कर रहे हैं? बाकी सारे सिर्फ म्यूट स्पेक्टेटर्स हैं। क्या वहाँ पे सिर्फ यही बात करनी कि किसका सोशोलॉजी ऑप्शनल है, किसका मैथ्स ऑप्शनल है, किसका इंग्लिश लिटरेचर ऑप्शनल है, कि नोट्स दे दो, ये कर लो, वो कर लो। ये ग्रुप एक पर्पस के लिए बनाया गया है, ठीक है। देखिए मेहनत लगती है एडिटोरियल्स का वीडियो बनाने में, एडिटोरियल्स का कंटेंट कंपाइल करने में। हमारी टीम है, मॉडल आंसर भी बना रही है, ठीक है, मनमीत हम इसको रिव्यू करते हैं, तो मजा आएगा अगर आप पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। अगर आप उतने उत्साह के साथ पार्टिसिपेट करेंगे उतने उत्साह, उतना ही अच्छा हमको भी लगेगा। तो मैं आपको यही गुजारिश करना चाहूंगा कि प्लीज वेट मत करिए कि राइट टाइम आएगा तो मैं प्रैक्टिस करना शुरू करूंगा या करूंगी। और प्लीज मैं बार बार कहता रहता हूं, ये इस बात की अगर आप वेट करेंगे कि एक बार मैं प्रीलिम्स क्लियर कर लूं फिर मैं मेंस आंसर राइटिंग शुरू करूंगा, तो नहीं होने वाला। मैं आपको प्लीज ऑनेस्टली बता रहा हूं, नहीं मेंस होने वाला। तो आप अपनी यूपीएससी की तैयारी छोड़ ही दीजिए अगर आपने ऐसे ही करना है, ठीक है। तो please start writing answers, irrespective आपका प्रीलिम्स क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है, इररिस्पेक्टिव आप अगले साल प्रीलिम्स दे रहे, अब जो बच्चे इस साल मेंस दे रहे हैं उनको तो मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि अब हफ्ते के बाद ही मेंस का पेपर आ जाएगा, लेकिन जो बच्चे अभी मेंस नहीं दे रहे हैं तो please I will request them, I will appeal to them, start writing answers. नहीं आपको आंसर फ्रेम करना आ रहा, आपको लगता है आपके पास कंटेंट नहीं है, लिखिए, कुछ तो लिखिए, ठीक है। तो ये बात आपको मैं कहना चाहता था towards the end of the video.
बाकी दोस्तों जाने से पहले अगेन एक एडवर्टाइजमेंट आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ, वो ये है कि अगर तो आप हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं, प्रीलिम्स को लेके बहुत सारे बच्चों को टेंशन होती है कि प्रीलिम्स कैसे क्लियर करें, है ना, सेफ रेंज क्या है, कि भाई कोई बहुत सारे हमारे ऐसे भी दोस्त होते हैं जो कि बहुत कम नंबर से रह जाते हैं कट ऑफ में, और वो एक साइकोलॉजिकल फियर बन जाता है कि कैसे प्रीलिम्स को क्लियर किया जाए। तो आप यहाँ पे अगर मेंटरशिप चाहते हैं, चलो आपको यहाँ पे कोचिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, मेंटरशिप की अगर रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे आपको अकेडमिक मेंटरशिप और स्ट्रेटेजिक मेंटरशिप दोनों मिलेगी, तो आप इन इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। अभी एक डिस्काउंट कोड हमारे सामने अवेलेबल है प्रीलिम्स 2023, अगर आप इस कोड को इस्तेमाल करेंगे आपको 33% ऑफ भी मिलेगा। और यदि आप प्रीलिम्स 2023 मेंटरशिप के साथ एक टेस्ट सीरीज प्रोग्राम भी ज्वाइन करना चाहते हैं, अवेल करना चाहते हैं, it's always good to practice more questions before you give your exam. So obviously जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका जो फियर है वो भी ओवरकम हो पाएगा, because you know how what is the only way to overcome your fear, that is by taking more action. So आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए भी यहाँ पे कोर्स अवेलेबल है। इन दोनों प्रोग्राम्स के लिए आप इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे टोल फ्री नंबर पे कॉल कर सकते हैं। कॉल किस टाइम पे करना आपने, 10 बजे से लेके 6 बजे के बीच में। 6 बजे के बाद हमारी एडमिन टीम यहाँ पे नहीं होती है। चलिए दोस्तों, मैं आपसे इजाजत लेता हूँ और आपको मैं मिलूंगा कल। तो आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much. Jai Hind.